गंभीर ने ऐसा कौन सा प्लान बनाया, शुभमन गिल के करियर पर खतरा मंडराया। नमस्कार, मैं हूँ Abhishek Tyagi. जी हां, गौतम गंभीर जब से आए हैं टीम इंडिया में उथल पुथल है। गौतम गंभीर जब से आए हैं <clears throat> टीम इंडिया में अलग अलग तरीके के प्रोग्राम बनाए जा रहे हैं, अलग अलग तरीके की रणनीतियां बनाई जा रही हैं। गौतम गंभीर ने आते ही टीम इंडिया में एक तरीके से खलबली पैदा कर दिया। गंभीर का साफ कहना है कि भैया अगर परफॉर्मेंस करके दिखाओगे तभी टीम इंडिया में आ पाओगे। यह गंभीर का साफ तौर पर कहना है कि अगर बल्ले से रन बनाओगे तभी टीम इंडिया में आओगे, वरना बाहर भगा दिए जाओगे। यह साफ तौर पर कहना है गौतम गंभीर का। स्ट्रिक्ट तरीके से गौतम गंभीर ने आते ही काम करना शुरू कर दिया। लेकिन अब खबर है कि भाई साहब गंभीर की चपेट में शुभमन गिल आने वाले हैं। गंभीर का जो डंडा चला है ना, उस डंडे की चपेट में शुभमन गिल आ गए हैं और बहुत बड़ा अपडेट शुभमन गिल को लेकर आया है। गंभीर ने बनाया ऐसा प्लान, शुभमन गिल को लेकर मच गया घमासान। दरअसल बांग्लादेश के खिलाफ जो टी ट्वेंटी सीरीज होने वाली है, तीन मैच खेले जाएंगे, उन तीन मैचों से शुभमन गिल को बाहर रखा जा रहा है। शुभमन गिल की जगह ईशान किशन को मौका दिया जा रहा है। अब जैसे ही यह खबर सामने आई, ये भाई साहब बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि शुभमन गिल के लिहाज से तो बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि शुभमन गिल तो आ, को तो टीम इंडिया का एक प्रमुख ओपनर के तौर पर बल्लेबाज माना जाता है टी ट्वेंटी में, क्योंकि रोहित शर्मा तो रिटायरमेंट ले चुके हैं, यशस्वी जायसवाल के साथ तो शुभमन गिल को देखा जाता है। तो ऐसे में अगर बांग्लादेश के खिलाफ टीम इंडिया शुभमन गिल को बाहर कर रही है और ईशान किशन को मौका दे रही है, तो जनाब ये संकेत छोटे नहीं है, ये संकेत बहुत बड़े हैं। अगर शुभमन गिल को बाहर बैठाकर ईशान किशन को मौका देने की तैयारी की जा रही है तो समझ लेना टीम इंडिया में कुछ बहुत बड़ा उथल पुथल होने वाला है। बहुत बड़े बदलाव की तैयारी ये होने लगी है, क्योंकि गौतम गंभीर नहीं चाहेंगे कि उनकी कोचिंग में टीम इंडिया कमजोर रहे। गौतम गंभीर नहीं चाहेंगे कि उनकी कोचिंग में टीम इंडिया आईसीसी टूर्नामेंट ना जीते। तो ऐसे में शुभमन गिल को हो सकता है कि टेस्ट और वनडे के लिए रखा जाए और टी ट्वेंटी में किसी दूसरे ओपनर को तैयार किया जाए, क्योंकि शुभमन गिल का परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी में उतना बेहतर पिछले कुछ सालों में रहा नहीं है। स्ट्राइक रेट की चर्चा हमेशा होती है शुभमन गिल के, और बल्लेबाजी भी उतनी बेहतर कर नहीं पाते, जबकि वनडे और टेस्ट में थोड़ा बहुत शुभमन गिल का परफॉर्मेंस ठीक रहा है। तो ऐसे में क्या टी ट्वेंटी में शुभमन गिल की जगह किसी दूसरे खिलाड़ी को तलाश किया जा रहा है? क्या गौतम गंभीर की नजर में शुभमन गिल के अलावा कोई दूसरा ओपनर है? क्या गौतम गंभीर टी ट्वेंटी में शुभमन गिल के अलावा किसी दूसरे ओपनर को मौका देने की तैयारी कर रहे हैं? क्योंकि ईशान किशन को तैयार किया जा रहा है। ईशान किशन किस तरीके की बल्लेबाजी करते हैं यह हर कोई जानता है। ईशान किशन पावर प्ले का कैसे इस्तेमाल करते हैं यह भी हर कोई जानता है। ईशान किशन की अटैकिंग बल्लेबाजी किस तरीके की होती है ये सबने देखी है। तो ऐसे में क्या ईशान किशन को शुभमन गिल के रिप्लेसमेंट के तौर पर गौतम गंभीर देख रहे हैं? क्योंकि ईशान किशन को खिलाने से दो फायदे हो जाएंगे, ना केवल एक अच्छा ओपनर मिल जाएगा बल्कि एक विकेट कीपर भी मिल जाएगा, क्योंकि ऋषभ पंत को अक्सर चोटी चोट का डर लगा रहता है। ज्यादा अगर ऋषभ पंत को तीनों फॉर्मेट में टीम इंडिया खिलाएगी तो वर्कलोड का भी ध्यान रखना है, ऋषभ पंत के चोटिल होने के ज्यादा चांसेस होते हैं। तो ऐसे में ऋषभ पंत के परफेक्ट रिप्लेसमेंट के तौर पर ईशान किशन को अगर मौका दिया जाता है तो ना केवल एक अच्छा ओपनर टी ट्वेंटी में मिल जाएगा बल्कि एक अच्छा तरीके से विकेट कीपर भी मिल जाएगा। तो शुभमन गिल को लेकर यह खबर जो है ये अच्छी नहीं है। अगर शुभमन गिल को बांग्लादेश के खिलाफ बाहर किया जा रहा है और ऐसे में ईशान किशन ने अच्छा परफॉर्मेंस कर दिया तो जनाब फिर न्यूजीलैंड के खिलाफ भी गिल बाहर होंगे, उसके बाद में फिर साउथ अफ्रीका के खिलाफ भी गिल के ऊपर खतरा मंडरा सकता है। और टी ट्वेंटी विश्व कप से पहले, क्योंकि 2027 में हमें खेलना है, उससे पहले खबर शुभमन गिल के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। गौतम गंभीर अगर आते ही शुभमन गिल को टी ट्वेंटी से बाहर कर रहे हैं तो बहुत बड़ा अपडेट है। आपका इस खबर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि गंभीर का प्लान ठीक है? क्या आपको लगता है कि शुभमन गिल को टी ट्वेंटी से अलग कर देना चाहिए? क्या आपको लगता है कि गिल, शुभमन गिल के अलावा ईशान किशन एक बेहतर ओपनर साबित हो सकते हैं? कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा क्योंकि अपडेट लगातार मिलते रहेंगे। Thank you very much.